प्रभु में अतीप्री भाईयों और बहनों आप सभों को मेरा प्रेम भरा नमस्कार। एक बार फिर मैं आप सभों का सत्यवुचिन कारिक्रम में स्वागत करता हूँ। हम इस कारिक्रम में निरंतर परमेश्वर की महान योजना को जो उसने मेरे लिए और आप के लिए बनाया है पुवित्र शास्त्र से अध्यन कर रहे हैं और सीख रहे हैं। क्योंकि जब हम किसी भी योजना को भली भाती समझते हैं जो हमारे लिए है तो हम उसे अपने जीवन में लागू करने का प्रयास करते हैं। पुरंतु यदि हमें उसका ग्यान ना हो तो हम क्यों कर उसे अपने जीवन में लागू कर पाएंगे। इस अध्यान में जो बात हम कर रहे हैं वो आपके अपने जीवन से जूड़ी हुई है और जो योजना है वो उस परमेश्वर की है जिसने आपको मुझे बनाया है तो ये ना सिर्फ हमारे लिए एक उत्तम बात है परंतु एक जिम्मदारी पूर्ण बात भी है कि उन्हें हम चाने और अपनी जीवन में उसे अपनाएं क्योंकि यदि हम उन्हें नहीं जानते हैं तो हम परमेश्वर की महानतम आशिशों का स्वाद नहीं चक पाएंगे और साथ ही उनकारियों को करने के द्वारा जो परमेश्वर की द्रिस्टी में अनुचित है परमेश्वर के न्याएं या दंड को अपने जीवन में आमंतृत करेंगे यदि मैं आपसे पूछूं कि क्या आप दंड पाना चाहेंगे तो आपकी शिग्र प्रतिक्रिया होगी क्यों कैसे किस कारण से मित्रू जिसने इस संसार में आपको एक उदेश के साथ जीवन दिया है वह यह चाहता है कि आप उसके अनुरूप जीवन वैतीत करें ना कि अपने मन के अनुसार जैसा चाहें वैसा जीते रहें और इसलिए हम यदि परमेश्वर की इच्छा को जा करते हैं तो हम परमेश्वर को हमारे जीवन में आशीष देने के लिए अमंतृत करते हैं और और उसर देते हैं इसलिए हम परमेश्वर की वानी और आज्याउं को आप तक पहुँचा रहे हैं ताकि अधिक से अधिक जन उसकी योजना और इच्छा को जाने कि दंड के भागी नहीं परंतु आशीश के भागी बने तो चलिए दोस्तों इस अध्यान में आगे बढ़ते हैं प्रेमित्रों जैसा कि मैंने आप से पिछले अध्यान में कहा था कि हम पद साथ से अपने अध्यान को आरंब करेंगे तो आएए हम इबरानियों के पत्री पांच अध्याय उसके साथ पद को पढ़ें यहाँ पर लिखा है इश्यू ने अपनी देह में रहने के दिनों में उचे शब्द से पुकार पुकार कर और आशु बहा बहा कर उससे जो उसको मृत्यू से बचा सकता था प्रार्थनाय और विंती की और भक्ती के कारण उसकी सुनी गई धर्मशास्त्र से पता चलता है कि इश्यू तीन बार रोया था परन्तु मेरे विचार में वह और भी रोया था जिसका उलेक धर्मशास्त्र में नहीं है आईए देखें पहली बार लाजर की कबर पर वह जानता था कि वह उसे जीवित कर देगा परन्तु उसकी बहनों को दुखी देख उसका दिल तूट गया था और यही कारण है कि वह हमारे दुख को समझता है दूसरी बार वह यरुशलेम के लिए रोया था और मुझे पूरा विश्वास है कि वह हमारे नगरों के लिए भी रोता है क्योंकि उनकी देहनिय दशा निश्चे ही रोने का कारण है तीसरी बात गत समनी की वाटका में भी वह रोया था क्यों? किसी आविश्वासी ने कहा कि यदि वह वहा होता तो प्रवईश्व को क्रूस की अपयक्षा कोई और मृत्यु देता शैतान भी यही चाहता था कि वह गत समनी में ही मर जाए कि उसे क्रूस पर चढ़ना ना पड़े लुकार्ची सुसमाचार 22 अध्या उसके 42 पद में प्रवईश्व कहता है हे पिता यदि तू चाहे तो इस कटोरी को मेरे पास से हटा ले तो भी मेरी नहीं परन्तु तेरी इच्छा पूरी हो इश्व मसी गत समनी में मरना नहीं चाहता था धर्मशास्त्र में हम देखते हैं कि प्रवईश्व तीन बार रोया था परन्तु मेरे विचार में वह इससे अधिक रोया था धर्मशास्त्र में इश्व पहली बार लाजर की कबर पर रोया था क्योंकि उससे उसकी बहनों का दुख सहा नहीं गया वह हमारे दुखों में हमारे साथ बराबर का भागी होता है क्योंकि वह मनशे रहा है। दूसरी बार वह येरुशलेम के लिए रोया था। वह आज भी विश्वार्सियों के नगरों के लिए रोता है। तीसरी बार वह गत्समनी में रोया था। क्योंकि शैतान नहीं चाहता था कि वह क्रूस पर मरे अतर वह उसे वही मार देना चाहता था। लिखा है उसकी सुनी गई। यदि हम कहें कि वह क्रूस की मृत्थिव के लिए विंती कर रहा था कि वह कटोरा उससे टल जाए तो उसकी विंती सुनी नहीं गई। परंतु इबरानियों का लेखक कहता है कि उसकी सुनी गई, इसका अर्थ यह है कि गत समनी में ना मरने की उसकी विंती सुनी गई थी, मेरे मित्रों भवश्रद वानिस से स्पष्ठ था कि वह कुरूस की मृत्यु मरेगा, भजन सहीता 22 से अधिक अच्छा कुरूस का विवरन कहीं और नहीं है, कुरूस एक वेदी था, जिस पर परमेश्वत के पुत्र ने अपना लहू बहाया था कि आपके और मेरे पापों का दंड चुकाया जाए, लैबे विवस्था के पुस्तक 17 अध्याय उसके 11 पद में लिखा है, क्योंकि शरीर का प्राण लहू में रहता है, और उसको मैंने तुम लोगों को वेदी पर चड़ाने के लिए दिया है, कि तुम्हारे प्राणों के लिए प्राश्वत किया जाए, क्योंकि प्राण के कारण लहू ही से प्राश्वत होता है, ध्यान दिजे, पुराने नियम में परश्वों का लहू पापों को केवल ढाकता था, परन्तु प्रवईश्व का लहू तुम्हारे प्राणों के प्राश्वत के लिए है, प्रवईश्व ने क्रूस की वेदी पल लहू बहाया था, उसने यहनर चिसू समाचार तीन अध्याय उसके चौदा पद में निकोदेमुस से कहा था, कि जिस प्रकार मुसा ने जंगल में साप को उचे पल लटकाया था, उसी प्रकार मनिश्व के पुत्र का उचे पल लटकाया जाना आवश्यक है, मेरे विचार में उसकी प्रार्थना यही थी कि वह गत्समनी में ना मरे, यह उसकी मानुए प्रार्थना थी, क्यूंकि वह रो रहा था और उसका लहू पसीने की बून्द बनकर तपक रहा था, क्रूस के निकेठ वह मृत्य के मुह में जा रहा था, अता उसने प्रार्थना की कि वह मृत्य से बच कर क्रूस तक पहुँच जा है, और लिखा है कि भक्ति अर्थात भय के कारण उसकी सुनी गई मित्रों हम देख चुके हैं कि भय सदेव बुरा नहीं होता है कुछ बातों में निर्भिक होना भी आजसमाने है मेरे विचार में हमारी कलिस्याओं में कुछ और भय होना चाहिए हम में परमेश्वर का भय होना चाहिए क्योंकि वह बुद्धी का मूल है प्रवईश्यू भय भी था इब्रान्यों की पत्री पांच अध्या उसके आठ और नौपद में आगे लिखा है पुत्र होने पर भी उसने दुख उठा उठा कर आग्या माननी सीखी और सिध बनकर अपने सब आग्या मानने वालों के लिए सदाकाल के उध्धार का कारण हो गया लिखा है और सिध बनकर अर्थात परिपूर्टा प्राप्त करके सदाकाल का उध्धार उसका उध्धार अनन्त है यदि आपका उधार कल चला जाए तो वह अनन्त नहीं है वह कुछ और है प्रभर इश्यू द्वारा दिया गया उधार अनन्त होता है सब आग्या मानने वालों के लिए आग्या मानना क्या है इश्यू से एक प्रश्न पूछा गया था उन्होंने उससे कहा परमेश्यू के कारे करने के लिए हम क्या करें पद उन्तिस में इश्यू ने उत्तर दिया इश्यू ने उन्हें उत्तर दिया परमेश्यू का कारे यह है कि तुम उस पर जिसे उसने भेजा है विश्वास करो मेरे मित्रों यदि आप परमिर्षर की आग्या मानना चाहते हैं तो प्रभी इश्यु में विश्वास करें वह यही कहता है पुत्र होने पर भी उसने दुख उठा उठा कर आग्या माननी सीखी मैं इस वाके को समझ नहीं पाता हूँ परमिर्श्वर के पुत्र को दुख उठा कर आज्या मानना क्यों सीखना था वह तो पहले से ही सिध था तो उसे सिध होने की क्या आवश्यक्ता थी या एक ऐसा भेद है जिसकी गहराई मैं नहीं नाप सकता मैं केवल इतना ही जानता हूँ कि परमिर्श्वर को प्रभु इश्व की मृत्यु से कुछ मिला था उसकी मृत्यु से स्वर्ग अधिक उत्तम हो गया था उसने स्वर्ग में कुछ जोड़ा जहां सब कुछ सिध है और परमिर्श्वर के पुत्र ने कुछ सीखा मनश्यों की परिभाशाएं मुझे संतोष प्रदान नहीं करती है मुझे केवल यही पता है कि यह एक भेद की बात है प्रवीश्यों ने मानव रूप धारन किया और मानव रूप में वह आग्यकारी रहा यहनर चिसू समाचार छे अध्याय उसके 49 पद में प्रवीश्यों कहता है कि वह पिता परमेश्व की इच्छा पूरी करने आया था और तब फिलिपियों की पत्रिद दो अध्याय उसके 7 और 8 पद में लिखा है वरन अपने आपको ऐसा शुन्य कर दिया और दास का स्वरूप धारन किया और मनुष्य की समानता में हो गया और मनुष्य के रूप में प्रगट होकर अपने आपको दीन किया और यहां तक आग्यकारी रहा कि मृत्यू हाँ कुरूस की मृत्यू भी सहली मेरे मित्रों मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब मैं मरूंगा तो मैं आग्या मान कर नहीं मरूंगा यदि प्रभु ना आए मैं मरना नहीं चाहता जब लोग मरने की बात करते हैं तो मेरी समझ में यह अस्वभाविक है मैं तो जब तक संभव हो इस प्रिथी पर रहना चाहता हूं जब मैं बिमार था तब बहुत लोगों ने मुझे पत्र लिखे हम आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं कि परमिर्षर आपको जीवन दान दे मैं धन्यवाद से भरा हूं कि परमिर्षर ने उनकी प्रार्थनाय सुनी परंतु एक महिला ने लिखा मैं आपके लिए जीवन दान की प्रार्थना नहीं कर रही हूं मैं जानती हूं कि आप जाने की तयारी में है इसलिए मैं प्रात्ना कर रही हूँ कि परमेशर आपको घर ले जाए मैंने उसे पत्र लिखा आप कृप्या करके यह काम प्रभू के हाथ में छोड़ दें या उसके और मेरे बीच की बात है मैं यहीं रहना चाहता हूँ अतर यदि आप अपनी प्रात्ना में शमा मांग कर बदलाव लाएं तो अच्छा होगा और परमेशर से कहें कि मैं यहां रहना चाहता हूँ मेरे मित्रो इब्रानियू की पत्री का लेखक जब कहता है कि प्रभू इश्यू ने दुख उठा कर आग्या मानने सीखी तो मैं इसे समझ नहीं पाता हूँ मैं किवल यही समझ पाता हूँ कि यह एक भेत की बात है और हमारे प्रभू ने भी कुछ सीखा इब्रानियू की पत्री पांच अध्याय उसके दस पद में आगे लिखा हुआ है और उसे परमेश्वर की और से मलकी सीख की रीती पर महायाजक का पद मिला अब लेखक प्रभू इश्यू के याजक होने के बारे में कहेगा पुराने नियम में मलकी सीख प्रभू इश्यू का प्रतीक होने के लिए था आईए देखें, ऊचा सुनने के खत्रे की चेतावनी, या खत्रे की तीसरी चेतावनी है, जो लाल बती के समान चमकती है। अब वह हमें मुख्य मार्क पर लाना चाहता है। परन्तु हमें इससे पहले दोनों और देखना है या उंचा सुनने का खत्रा है वह शेश अध्याय को इसी विशय में समर्पित करता है अगले अध्याय में वह एक और खत्रे की चेतावनी देने के बाद मल्की सिदक की रीती पर प्रवईश्य के महायाजक होने की चर्चा करत है आईए हम पढ़ें इबरान्यो के पत्री पांच अध्याय उसके ग्यारा पद यहाँ पर लिखा है इसके विशय में हमें बहुत सी बाते कहनी हैं जिनका समझाना भी कठिन है इसलिए कि तुम उचा सुनने लगे हो लिखा है इसके विशय में हमें बहुत सी बाते कहनी है लेखाक के पास कहने के लिए अभी बहुत बाते हैं जिनका समझना भी कठिन है समझना कठिन क्यों है इसलिए कि तुम उचा सुनने लगे हो लेखाक तो इस परश्ट समझा रहा था परन्तु वे समझ नहीं पा रहे थे मेरे प्रियों क्या आपने कभी अपने पत्नी से या अपने पती से कहा है पास्टर समझा नहीं पा रहा था आज प्रचार में कुछ मजा नहीं आया क्या आपने कभी सोचा है कि समस्या आपके साथ है क्या आप उचा सुनते है समस्या बोलने की नहीं सुनने की है आज विश्वासियों की सबसे बड़ी समस्या सुनने की है मलकी सीधक के रीती पर प्रवीश्यू का महायाजक होना एक कठिन विशय है परन्तु लिखक सीधा और स्पष्ट कहेगा इस विशय को समझने के लिए आत्मिक समझ की आवश्यकता है इसके लिए आवश्यक है कि पढ़ने और सुनने वाले आत्मिक सतरकता रखें और परमिश्वर के वचन को जाने तथा उसके निकट रहें इबरानी विश्वासियों में सांसारिक बुद्धी तो थी परन्तु आत्मिक बुद्धी की कमी थी उन्हें सीखना कठिन इसलिये था कि वे समझ नहीं पाते थे वे अभी शिशु अवस्था में थे और जैसे आज के पवित्र जनों में से अनेक है उन्हें प्रचारक से भी बच्चों का सा विवार करनी की अपेक्षा थी से वचन की हत्या करके भी बच रहे हैं वे वचन के स्थान पर अपने विचार सुना रहे हैं कलिस्या को ऐसे बच्चों वाली बातें अच्छी लगती हैं इबरान्य के पत्र पांच अध्याय के बारपद में लिखा है समय के विचार से तो तुम्हें गुरु हो जाना चाहिए था तो भी यह आवश्यक हो गया है कि कोई तुम्हें परमेश्वर के वचनों की आदिख शिक्षा फिर से सिखाए तुम तो ऐसे हो गये हो कि तुम्हें अन के बदले अब तक दूध ही चाहिए मेरे मित्रो ध्यान दिजे यहां पर लिखा है कोई तुम्हें परमेश्वर के वचनों की आदिक शिक्षा फिर से सिखा है आदिक शिक्षा के लिए युनानी शब्द का अर्थ वास्तों में अनु है अर्थात मूल तत्व है इन्हें हम मसीही जीवन का काखाग कहते हैं उन्हें तो वास्तों में शिक्षक और पोनविक्षित होना था परन्तु उन्हें तो अब भी आवशक्ता थी कि कोई उन्हें गोद में उठा कर हवा निकाले अर्थात उसे लिये फिरे एक दिन रववारीय अराधना के बाद जब मैं कलिसिया से हाथ मिला रहा था तब एक व्यक्ति मेरे पास आकर कहने लगा आपको मुझसे क्या बुराई है मैंने कहा नहीं आप ऐसा क्यों कह रहे हैं कल आप मेरे पास से निकल गए और मुझसे बाद भी नहीं की यह बच्चुं वाली बात नहीं तो और क्या है मैंने उसे देखा भी नहीं था ऐसा कहना महा मुर्खता है किसी और ने शिकायत की आज गायक ने गाना नहीं गाया हम तो उसी को सुनने आये थे ये शिशु अपना जुनजुना और दूद की बोतल ही मांग रहे हैं इन इबरानी पाठकों से लेखा कहता है तुम्हें मांस की अपेक्षा अभी तक दूद चाहिए तुम अभी तक बड़े नहीं हुए हो तुम पूर्ण विक्सित नहीं हो बच्चा मांस नहीं खा सकता परन्तु बड़ा दूद का आनंद लेता है मैं मानता हूँ कि आज बहुत से पवितर जनों को बच्चों वाली बातें सुनना अच्छा लगता है या एक तरास्दी है कि उन्हें यह सुनना पड़ता है वे सुनते हैं इबरानियों के पत्रे 5 अध्या उसके 13 पद में लिखा है क्योंकि दूद पीने वाले बच्चे को तो धर्म के वच्चन की पहचान नहीं होती क्योंकि वह बालक है ध्यान दीजी वह परमिर्श्वर के वच्चन का ज्यान नहीं रखता है मेरे मित्रो मैं आपके पाउं कुछलना नहीं चाहता परन्तु मैं आपका सहायक बनने की इच्चा रखता हूँ आप परमिर्श्वर के वच्चन से हट कर आगे नहीं बढ़ सकते हैं आप कलिस्या में कितने भी सक्रिय क्यों नहो आप कलिस्या में पदाधीकारी होंगे आप कलिस्या की हर एक समीति के सदस्य होंगे आप एक जाने माने उप पासबान या पासबान होंगे आप क्या हैं? मैं इसकी चिंता नहीं करता यदि आप परमिर्श्वर के वच्चन का चिंता नहीं करते और उसे अपनाना नहीं जानते तो आप शिशु ही हैं एक शिशु कासा मसीही जीवन रख कर कलिस्या का कोई पदभाज संभालना एक बहुत बड़ी त्रास्दी है आपको पून विक्सित होना है यह एक दुखत बात है कि विश्वासी कलिस्या के सदस्य हैं और वर्ष्णों पूर्व उद्धार पा चुके हैं परन्तु वे अब तक काखा गाही कहते रहते हैं आप मेंसे भी कुछ लोग ऐसे ही हैं उनके पास बच्चों किसी बाते करने की अपेक्षा और कुछ नहीं कि कलिस्या के विश्वे में योगदान दें वे बस इतना ही चाहते हैं कि प्रचारक समय समय पर उनके पेट में दूद के साथ फंसी हवा निकालता रहे इबरानियों के पत्री पांच अध्या के चौदा पद में लिखा है पर अन स्यानों के लिए है जिनकी ज्यानेंद्रियां अभ्यास करते करते भले बुरे में भेद करने में निपुन हो गई हैं पहला कुरुंतियों के पत्रे तीन अध्याय उसके एक और दो पद में पौलुस कहता है, हे भायो मैं तुमसे इस रीती से बाते न कर सका, जैसे आत्मिक लोगों से, परंतु जैसे शारिक लोगों से, और उनसे जो मसीह में बालक हैं, मैंने तुम्हें दूद पिलाया, अन न खिलाया, क्योंकि तुम उसको नहीं खाज सकते थे, वरन अब तक भी नहीं खाज सकते हो तब पहला पत्रस दो अधिया उसके एक और दो पद में पत्रस कहता है इसलिए सब प्रकार का बैर भाव और चल और कपट और डाह और निंदा को दूर करके नए जनमे हुए बच्चों के समान निर्मल आत्मिक दूद की लालसा करो ताकि उसके द्वारा उधार पाने के लिए बढ़ते जाओ मेरे मित्रों मैं आप से पूछना चाहता हूँ कि आज आप किस की लालसा करते हैं क्या आप उधार में आगे बढ़ते जा रहे हैं या अभी भी शिशु जीवन जी रहे हैं आज आप आवश्य ही थोड़ी देर इस पर विचार करें पिछले प्रशन का उत्तर है बी महायाजक महायाजक परमेशर के सामने मनुश्यों का प्रतिनिदित्व करता है सभी विजयताओं को विशेश पुरसकार प्रदान की जाएगी आज का प्रशन है धर्म शास्त्र के अनुसार ये शु कितनी बार रोया था मित्रों इस प्रशन का उत्तर हमें कल सुबह 6 बज़े से पहले प्रशन क्रमांक 960 A, B, C या D विकल्प के साथ नाम, पता, स्थान के साथ 9651433397 पर SMS या WhatsApp करें धन्यवाद क्या आपको ये कारेक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस्कॉल करें और आप अगले विजयता हो सकते हैं दोस्तों आपने देखा कि इबरान्यों की पत्री के माध्यम से परमेश्वर का वचन हमें परमेश्वर के उधार की अध्भुत योजना को हम तक ला रहा है ये प्रगट करता है यदि परमेश्वर का लिखित वचन हमारे साथ ना होता तो हम परमेश्वर की योजना को कभी नहीं जान पाते कि हम उसकी अनंत योजना में शामिल कैसे हैं हम अविश्वाशियों के तरह एक लक्ष हें जीवन यापन करते रहते जो सिर्फ इस संसार की वस्तुओं में खुशी या आनंद को ढूंदते रहते हैं परमेश्वर हमें उस से उत्तम आनंद देना चाहता है इसलिए उसने अपने महांतम प्रभंद को हम पर प्रगट किया हमने देखा कि ईश्व मसी ने परमेश्वर का पुत्र होकर भी दुख उठाया और सब आग्याय मानी और वह सिद्ध सावित हो गया उसके इस कार के द्वारा स्वर्ग और सुन्दर हो गया स्वर्ग में परमेश्वर और उसके दूट गंड वास करते हैं और वह जगा हम सब के लिए बनाई गई है परमेश्वर की दूट परमेश्वर की महिमा करने और उद्धार पाए हुए विश्वासियों की सेवा के लिए बनाए गए है लेकिन यदि हम वहां ना हो तो यह उद्देश पून नहीं होगा परमेश्वर का वच्चन हमारी और दृस्टी करते हुए कहता है कि ईश्व आग्याकारी होने से सिद्ध बन गया और वह अपने सब आग्या मानने वालों के लिए सदाकाल के उद्धार का कारण बनाया गया ईश्व ने सब कुछ करके दिखा दिया और हम सब से एक छोटा सा कार्य या उमीद करता है कि उसके इस कार्य पर हम विश्वास करके अपने पापों की शमा मांग कर सदाकाल के दंड से बच जाए दूस्तों यही परमेश्वर की इच्छा है इब्री विश्वासी इस बात को नहीं समझ सके क्योंकि वे उम्चा सुनने लगे थे उनकी कान बहरे हो गए थे हम में से बहुत से लोग है जो इसी प्रकार का जीवन वैतित करते हैं हम कलीसिया की विभेन्य बातों में रूची लेते हैं विश्वास करते हैं, कार करते हैं लेकिन परमेश्वर के इस मचन में रूची नहीं लेते इस कारण हमारे लिए आज के अध्यन में एक चेतावनी भी है और उधार के कारे को स्वीकार करने की चुनोती भी आज का अध्यन हमें देता है इसलिए आईए हम इबरी और यहुदी विश्वासियों से उपर जीवन जीए ताकि उधार की निश्यता हमें इस संसार के बहकावे से बचा रखे और स्वर्ग हमारा अंति पढ़ाओ बने मित्रो मैं एक बार फिर से आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि आज का जो अध्यान है या हमारा इबरानियों का अध्यान है उस पर हमारे इस वर्ष का बाइबल क्विज दो हजार बाइस का निरधारित है 18 सितंबर को इसलिए आप पंजिन कराएं क्योंकि इसकी अंतिम्तिती पंजिन कराने की 20 अगस्त है इसलिए ततकाल अपना पंजिन कराए और इस बाइबल क्विज में शामिल हो। आईए हम अपने अध्यान को समात करें और परमेश्वर को इस अध्यान के लिए धन्यवाद दें। हमारे स्वर्गी पिता हम धन्यवाद देते हैं कि आपने हमारी सहायता किया कि हम इन वैती दिनों में इन अध्यानों से आशीश प्राप्ट कर सकें। पिता हमने बहुत बार ऐसा विचार भी नहीं किया था लेकिन आपने इस अध्यान को हमारे सामने परस्तत किया कि हम इसके दोरा से आशीश पाएं। हमारे कितने ऐसे धर्शक हैं जो अनायास ही इस कारिक्रम में शामिल हुए लेकिन ये आपकी योजना थी और उसके द्वारा से वे आशिशित होते आ रहे हैं। पिता उनके जीवन में जो आपने आशिशे दी हैं उसके धन्यवाद देते हैं क्योंकि आपका वचन हमें स्वतंत्र करता है और जब हम आत्मी ताहर पर स्वतंत्र होते हैं तो हमें अनंत आनंत प्राप्त होता है। पिता धन्यवाद देते हैं हमारे सारे दर्शकों के लिए, उनके कारियों के लिए आज हम बिंती करते प्रभू, उनके रोजी-रोजगार पर आप आशीश प्रदान करें, जो ऑफिसों में कारे कर रहे, जो व्यापार कर रहे, जो सिक्षक है, जो किसी प्रकार से चिकित्सा भाविभाग में हैं जो अनप्रकार के कारियों में कमपनियों में काम करते हमारे हरे एक दर्शक के लिए हम प्रात्ना करते प्रभू जिस भी कारे में हैं चाहे वे बच्चे पढ़ाई लिखाई के कारे में हैं जो कॉम्पिटिटिव एक्जाम की तयारी कर रहें प्रभू प्रेक आशीश को प्राप्त करके आपके और से अपने आशीशों को अनुभाव करते चले जाए। धन्यवाद देते पिता प्रार्थना को सुनने के लिए और प्रभु ईशु क्रीश्ट के नाम से इस बिंती को मांगते हैं। इसलिए सुनें और अपनी महिमाद ले ग्रहन करें। आमेन। अध्यान करते रहें। प्रभु आपको बहुत आयत से आशीश्टे नमस्कार। अध्यान करें। अध्यान करें।